A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका विन्ध्या टाइम्स में। सतना जिला अस्पताल से मेडिकल के दौरान धारा 302 का आरोपी फरार हुआ है। आरोपी को मेडिकल चेकअप के लिए जिला अस्पताल लाया गया था, जहां वह अपने शातिर दिमाग से हथकड़ी खोल भागने में कामयाब हो गया। पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है। आपको बता दें, सतना में आज केंद्रीय जेल से धारा 302 के आरोपी को मेडिकल चेकअप के लिए जिला अस्पताल चिकित्सालय लाया गया था। आरोपी का नाम साहबलाल भूमिया, उम्र 35 वर्ष, निवासी कुम्ही गांव, थाना उचेहरा ने अपने पड़ोस के बुजुर्ग की कुल्हाड़ी मारकर हत्या कर दी थी। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ धारा 302 के तहत हत्या का मामला दर्ज किया था, जिसके बाद आरोपी को पुलिस ने 27 दिसंबर 2022 को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया था, जहां पर आरोपी को जेल भेज दिया गया। आरोपी केंद्रीय जेल में अपने गुनाहों की सजा काट रहा था। आपको बता दें, आरोपी के पैर में चोट लगी थी, जिसकी वजह से उसका मेडिकल चेकअप समय-समय पर कराया जाता था। पहला चेकअप 20 जनवरी 2023 को कराया गया, उसके बाद दूसरा चेकअप 26 फरवरी को कराना था, लेकिन पुलिस लाइन से पुलिस बल न होने की वजह से आरोपी को 11 मार्च को मेडिकल चेकअप के लिए जिला अस्पताल लाया गया, जहां से आरोपी ने अपने शातिर दिमाग से हथकड़ी को खोला और मेडिकल के लिए अंदर जाने से पहले ही जेल वाहन से उतरते ही मौके से भागने में कामयाब रहा। आरोपी के भाग जाने के बाद पूरे जिला अस्पताल में हड़कंप मच गया है। हालांकि पुलिस ने उसे कुछ देर तक दौड़कर पकड़ने की कोशिश भी की, लेकिन उनकी कोशिश नाकाम रही। मामले की सूचना कोतवाली पुलिस को दी गई। कोतवाली पुलिस पूरे मामले की तफ्तीश में जुटी हुई है। बहुत बहुत धन्यवाद।
ये आज जेल से तेरह कैदियों को लेकर हमारी पुलिस की टीम और जेल के भी दो कर्मचारी थे, इलाज के लिए ले गए थे। कई कर्मचारियों का स्वास्थ्य कई दिनों से खराब चल रहा था, बल्कि मांग की जा रही थी। इलाज के दौरान इलाज करके बाहर निकालते समय एक कैदी अचानक भाग दिया। पुलिस ने उसका पीछा किया और जैसा प्राथमिक जानकारी मिली कि जय स्तंभ तरफ से होते हुए आगे आगे चूँकि भाग गया, पुलिस पीछे दौड़ दौड़ी, लेकिन तब तक गली में कहीं घुस गया। आसपास के लोगों ने बताया कि बाउंड्री वाल कूद करके फिर भाग गया है। अभी हमने टीमें बना दिया है एसपी साहब के निर्देशन में, सभी थाना प्रभारियों को भी अवगत करा दिए हैं। लगातार चेकिंग चल रही है, जहाँ का निवासी उस क्षेत्र में भी पेट्रोलिंग चल रही है। गिरफ्तारी की कार्रवाई की जा रही है।
A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.